Hare Krishna, welcome to Panna Sharma UPSC notes. मैं हूं Panna Sharma. आज की वीडियो में आपको पढ़ाऊंगी DPSP के बारे में। DPSP की फुल फॉर्म क्या होती है? Directive principle of state policy. इस वर्ड का मतलब क्या होता है? जो भी हमारे स्टेट की पॉलिसीज़ बनाई जाती है उसके कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जिसको डायरेक्शन देता है हमारा DPSP। I hope आपको समझ आया होगा। It is the part fourth of our Indian constitution, article 36 to 51। यह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 4 है जो हमारे आर्टिकल 36 से 51 में डिफाइन किया गया है। इसको हमने अडॉप्ट किया था आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से, हमने इसको अडॉप्ट किया था। हमारे प्रियम्बल की जो social, economical and political justice provide कराने की बातें हैं, ये कंबाइंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है फंडामेंटल राइट्स एंड DPSP की कि इनको प्रोवाइड कराएं। अब इसके बारे में कुछ इनके डिफरेंसेस पढ़ते हैं कि फंडामेंटल राइट्स एंड DPSP में क्या डिफरेंसेस हैं। फंडामेंटल राइट्स हमारे नेगेटिव राइट्स होते हैं और DPSP हमारे पॉजिटिव राइट्स होते हैं। नेगेटिव और पॉजिटिव का क्या मतलब हुआ? नेगेटिव मतलब कि फंडामेंटल राइट्स हमें मना करता है चीज़ों को ना करने से, जैसे कि डिस्क्रिमिनेशन ना करो, और DPSP हमें बोलता है पॉजिटिव राइट कि हमें ये करना चाहिए, हमें equal pay for equal work देना चाहिए। सेकंड, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है वो उसका मेन कंसर्न होता है पॉलिटिकल जस्टिस के ऊपर फोकस करना, वर्सेस DPSP का मेन कंसर्न होता है सोशल एंड इकोनॉमिकल जस्टिस पे वर्क करना। एंड सबसे मेन इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है कि फंडामेंटल राइट जस्टिसेबल है, मीन्स अगर कोई भी फंडामेंटल राइट का अबॉलिश करता है तो आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जाके केस कर सकते हैं, वर्सेस DPSP क्या है जो कि नॉन जस्टिसेबल है, मीन्स अगर कोई इसका अबॉलिश करता है तो भी उसको कोई पनिशमेंट नहीं मिलती। क्लासिफिकेशन ऑफ DPSP, इसको तीन कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है, socialist, Gandhian and liberal. Socialist का मेन मोटो होता है सोशल वेलफेयर अचीव करना। गांधीयन का मेन मोटो होता है कि जो गांधी जी की थॉट थी at the time of independence, जैसे कि कॉटेज इंडस्ट्रीज, मूवमेंट्स, ये सब करना, उस पर फोकस्ड करना। और लिबरल का वर्क होता है प्रमोट करना लिबरलाइज्म, उसका मतलब क्या होता है उदारवाद। इसमें इन आर्टिकल्स को डिफरेंट तरीके से बांटा हुआ है, हालांकि ये याद करने में इतने इजी नहीं है, बट फॉर मेंस और या फिर और फर्दर नॉलेज आपके लिए ये यूज़फुल होंगे। तो हम जानते हैं कि सोशलिस्ट में कौन-कौन से आर्टिकल आते हैं। Article 38, 39, 39A, 41, 42, 43, 43A and 47, total 8। Gandhian में कितने आते हैं? Article 40, 43, 43B, 46, 47, 48, total 6।
लिबरल में आते हैं आर्टिकल 44, 45, 48, 49, 50, 51, टोटल 6। आपने कभी ये सोचा है कि जब हमारे इलेक्शंस होते हैं, जो हमारी पॉलिटिशियन पार्टीज़ हमें प्रॉमिसेस करती है कि हम ये करेंगे वो करेंगे, उसको बोलते क्या है? उस टर्म को बोलते हैं मैनिफेस्टो। ये क्या होता है? अर्ली प्रॉमिसेस जो लीडर प्रोवाइड करते हैं इलेक्शन जीतने के लिए कि हम आपको जीत के ये प्रोवाइड कराएंगे, ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराएंगे, ये सब। अगर ये सब वो फॉलो ना करें तो हम उनका कुछ कर नहीं सकते। बट इन फ्यूचर अगर उन्हें फिर से हमारे साथ इलेक्शन जीतना है तो उनको ये सब फॉलो करके दिखाना पड़ता है to gain the audience. Last, noble feature of the Indian constitution, इसको किसने बोला है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। ये था एक basic introduction about DPSP। Line by line articles को एक्सप्लेन मैं एक नेक्स्ट वीडियो में करूंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। राधे राधे।